Hello friends, my little lover के Part 3 में आपका स्वागत है। तो चयुमी मिनामी के घर पे देखती है कि एक औरत घुस आई है। उधर मिनामी सयोरी के साथ रहता है, तभी वहाँ पर एक लड़का आता है। वो मिनामी से कहता है कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड के साथ क्या कर रहे हो। सयोरी उससे कहती है कि हमारा ब्रेकअप हो चुका है। वो लड़का सयोरी को परेशान करने लगता है तो मिनामी उसे वहाँ से भगाता है। चियोमी को उस औरत के अलावा एक आदमी की भी आवाज सुनाई देती है, तो वो सोचती है कि उस औरत का साथी आ गया है। वो मिनामी को टेक्स्ट मैसेज कर देती है कि घर में कोई चोर घुस आया है। तो फ्रेंड्स, जो आदमी अभी घर में घुसा रहता है ये वही आदमी रहता है जो केंडो मैच के दौरान मिनामी को देख रहा था। मिनामी वहाँ से भागता हुआ वापस घर की तरफ आता है। वो आदमी और औरत घर से बाहर निकलते हैं। वो औरत उस आदमी से पूछती है कि क्या तुमने डिवोर्स पेपर सच में रखा था? तो वो आदमी कहता है हाँ। तो मिनामी की ग्रैंड माँ उस आदमी को देख ली रहती है। मिनामी वापस घर आता है और वो देखता है कि यहाँ सब कुछ ठीक है। फ्रेंड्स, वो आदमी एक्चुअली मिनामी के डैड रहते हैं। वो पहले भी वहाँ आए थे और ग्रैंड माँ ने उन्हें वहाँ से भगा दिया था। मिनामी चियोमी को सही सलामत देखकर खुश होता है। आगे वो अपनी ग्रैंड माँ और माँ को इस बारे में बताता है कि उनके घर में कोई घुस आया था। आगे मिनामी की माँ एक पेपर देखती है और वो एक्चुअली एक डिवोर्स पेपर रहता है। इधर चियोमी की फ्रेंड चियोमी से बात करने के लिए टोक्यो के वर्कशॉप में कॉल करती है, लेकिन उसे पता चलता है कि वहाँ चियोमी तो है ही नहीं। चियोमी अपने डॉल्स के लाए हुए ड्रेसेस को ट्राई करती है और वो उन्हें मिनामी को भी दिखाती है। तो बेचारे मिनामी को एक भयानक सा सपना आता है कि वो छोटा हो गया है और चियोमी ने उसे अपने पॉकेट में रख लिया है और आगे सयोरी ने उसे टांग रखा है। तो नेक्स्ट डे मिनामी चियोमी को अपने पॉकेट में रखकर स्कूल जाता है। वहाँ पर रिकू जो कि अपनी डॉल को देखता है, तभी उसकी नजर पड़ती है मिनामी के पॉकेट पे और वो चियोमी को देख लेता है और बिल्कुल शॉक्ड हो जाता है। चियोमी जल्दी से छुप जाती है। रिकू को अपने आंखों पे यकीन नहीं हो पाता है। आगे उसे ऐसा लगता है कि मिनामी के पास भी एक डॉल है जो बहुत ही रियल लगती है और वो इस बारे में अपनी फ्रेंड से भी बताता है। तो सयोरी अपने डैड से मिलने के लिए हॉस्पिटल में जाती है। उसके डैड एक डॉक्टर रहते हैं। वो उनसे मिनामी के बारे में बात करती है। तो फ्रेंड्स, मिनामी की मॉम भी उसी हॉस्पिटल में काम करती थी। तो सयोरी के डैड उसे बताते हैं कि उन्होंने मिनामी की मॉम को ऑफर दिया था मिनामी को यूनिवर्सिटी में रिकमेंड करने का, लेकिन उन्होंने उनके ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। तो सयोरी के डैड उसे बताते हैं कि वो फिर से मैरिज करने वाले हैं और ये सुनते ही सयोरी नाराज हो जाती है और गुस्से में वहाँ से जाने लगती है। सयोरी के डैड उसे मनाने की कोशिश करते हैं और ये सारी चीज मिनामी की मॉम भी देखती हैं। इधर चियोमी की छोटी बहन अशुका मिनामी के घर आती है और वो मिनामी के कमरे में चियोमी के डॉल की ड्रेसेस को देख लेती है। उसे वहाँ पर एक टैबलेट दिखाई देता है। वो जैसे ही उसे खोलती है उसमें उसे वही ईमेल नजर आता है जिससे चियोमी उन्हें मैसेज कर रही थी। तो मिनामी घर आता है और वो असुका को पढ़ाई में हेल्प करता है। असुका उसकी कंपनी में काफी खुश रहती है। आगे फिर मिनामी की मॉम घर आती हैं और उनके साथ सयोरी भी रहती है। सयोरी उन सबके साथ बैठकर खाना खाती है। सयोरी अपने टूटे हुए परिवार की वजह से दुखी होकर रोती है तो मिनामी की मॉम उसे कंसोल करती हैं और उसके बाद वो उसे वहीं पर रात को रुकने के लिए कहती हैं। तो कमरे में सयोरी मिनामी को हक करती है और वो उससे कहती है कि तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारे बारे में क्या फील करती हूँ। वो उससे पूछती है कि क्या तुम किसी को लाइक करते हो और वो उससे पूछती है कि क्या तुम चियोमी को लाइक करते हो। तो मिनामी कहता है नहीं, ऐसा नहीं है। उसके बाद सयोरी को एक बार फिर से उसे किस करने का चस्का चढ़ जाता है। वो कहती है फिर तो ये ठीक रहेगा। तो इसके पहले तो मिनामी की हालत खराब थी, लेकिन इस बार तो वो बेचारा पूरी तरीके से घबरा जाता है और वो वहाँ से हट जाता है। जिसके बाद सयोरी वहाँ से चली जाती है। मिनामी देखता है कि चियोमी रो रही है। वो उससे पूछता है तुम क्यों रो रही हो, लेकिन चियोमी उसे कुछ नहीं बताती है। एक्चुअली चियोमी हर्ट हो गई थी। आगे वो अपना ऑनलाइन नॉवेल लिखती है और वो उसमें लिखती है कि बिग मैन मेरे साथ काइंड बिहेव इसलिए कर रहा है क्योंकि मैं छोटी हो गई हूँ, वो उसी के लिए सुटेबल है। वो कहती है कि मैं उसके लिए बस एक बोझ हूँ। उधर रिकू भी उसी नॉवेल को पढ़ता है। मिनामी स्कूल से वापस आता है तो चियोमी उसे बताती है कि उसकी ग्रैंड माँ ने उसे देख लिया है। वो बताती है कि वो उसे वन इंच प्रिंसेस समझ रही है। तो अगले दिन चियोमी स्कूल नहीं जाती है। स्कूल में रिकू और उसकी क्लास टीचर आपस में बातें करती हैं। वो दोनों ही चियोमी के उस न्यू नॉवेल के बारे में बातें करते हैं। उसकी टीचर कहती है कि वो बिग गाय कौन होगा और तभी रिकू की नजर मिनामी पे पड़ती है और वो सोचता है कि क्या उस स्टोरी का बिग मैन मिनामी है। फिर रिकू को याद आता है कि उसने मिनामी के पॉकेट में चियोमी की फिगर को देखा था। तो मिनामी की ग्रैंड माँ वन इंच प्रिंसेस के लिए न्यू ड्रेस बनाती हैं और चियोमी उसे पहनकर खुश होती है। तो रिकू को उसकी फ्रेंड बताती है कि शायद चियोमी टोक्यो में नहीं है उस वर्कशॉप में, और ये सारी बातचीत चियोमी की मॉम सुन लेती हैं। तो मिनामी के घर पे उससे मिलने के लिए चियोमी की छोटी बहन अशुका आती है और उस समय चियोमी मिनामी के ग्रैंड माँ के साथ रहती है। अशुका मिनामी से पूछती है कि चियोमी इसी टैबलेट से हमें ईमेल कर रही है ना। वो उससे पूछती है कि अगर आपको पता है कि मेरी बहन कहाँ है तो प्लीज हमें बता दीजिए। मिनामी कहता है कि चियोमी के पास अपने रीजंस हैं कि वो सामने नहीं आ रही है। असूका पूछती है कि क्या आप दोनों लोग रिलेशनशिप में हैं, तो मिनामी इस बात का जवाब नहीं देता है। वो कहता है कि चियोमी को अभी मेरी जरूरत है और मैं उसे प्रोटेक्ट करूंगा। असूका रोने लगती है और कहती है मैं भी आपको पसंद करती हूँ और मिनामी शॉक्ड हो जाता है। खैर असूका कहती है कि इस बात को भूल जाइए और वहाँ से चली जाती है। चियोमी मिनामी से सैड होकर बताती है कि उसके मॉम और डैड में लड़ाई हो गई है और उसके डैड ने कभी भी उसकी मॉम को प्रपोज नहीं किया है। आगे वो कॉल पर अपने डैड से बात करती है। वो उनसे कहती है कि मॉम आपसे बहुत प्यार करती हैं लेकिन आप उनसे अच्छा बिहेव नहीं करते हैं। वो कहती है आपको अपनी फीलिंग्स को शब्दों में बयान करना होगा। उसके डैड कहते हैं कि शायद तुम्हें गलत फहमी हो गई है, मैं तुम्हारी मॉम से प्यार करता हूँ और इसलिए मैंने उनसे शादी की। तो ये सारी बातचीत चियोमी की मॉम भी सुन लेती है, वो इमोशनल होती हैं। चियोमी के डैड उन्हें देखते हैं और उसके बाद वो पास में ही रखा हुआ फ्लावर्स उन्हें देकर प्रपोज करते हैं। सभी लोग बहुत खुश होते हैं, वो साथ में फोटो लेते हैं। तो मिनामी भी चियोमी के साथ वहाँ पहुँचता है और जैसे ही फोटो क्लिक होती है, मिनामी चियोमी को भी पॉकेट के बाहर निकाल देता है ताकि वो भी अपनी फैमिली फोटो में आ सके। तो चियोमी मिनामी को thanks कहती है और मिनामी भी कहता है कि मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को उठाऊंगा और तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। तो चियोमी बालकनी में जाकर डांस करती है और असुका भी बालकनी में रहती है। वो चियोमी को देखकर हैरान होती है। तो आगे मिनामी के ग्रैंड माँ की तबीयत खराब हो जाती है और उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराना पड़ जाता है। तो मिनामी को वॉशरूम जाना रहता है और इसीलिए वो अपने कोट को एक जगह रखकर चला जाता है। उसके जाने के बाद वहाँ एक छोटी बच्ची आती है, वो उस कोट को हिलाती है तो चियोमी नीचे गिर जाती है और वो चियोमी को अपने साथ ले जाती है। मिनामी वापस आता है तो वो ये देखकर परेशान होता है कि चियोमी वहाँ नहीं रहती है। तो वो छोटी लड़की मियो चियोमी को एक धागे से बांधी रहती है ताकि चियोमी भाग न पाए और जिस वार्ड में वो रहती है उसी वार्ड में मिनामी की ग्रैंड माँ भी एडमिट रहती हैं। तो रात में मिनामी की ग्रैंड माँ मियो से कहती हैं कि वन इंच प्रिंसेस उसी के पास आती है जिसको उसकी जरूरत होती है, लेकिन अगर तुम उसे बुली करोगी तो वो गायब हो जाएगी। जिसके बाद मियो चियोमी को खोल देती है। तो आगे मियो चियोमी से बताती है कि उसकी मॉम उसे प्यार नहीं करती है। वो कहती है अगर मैं इस दुनिया में न रहूं तो उसकी मॉम खुश रहेंगी। ये सुनकर मियामी की ग्रैंड माँ कहती है कि ऐसा नहीं है, हर माँ अपने बच्चे को प्यार करती है। ग्रैंड माँ मिनामी के पास जाती है और कहती है तुम जो ढूंढ रहे थे क्या तुम्हें मिल गया। वो उसे चियोमी के पास लेकर जाती हैं और उसके बाद मिनामी चियोमी को वापस घर ले आता है। तो आगे असुका रिकू से बात करती है और बताती है कि मैंने एक छोटे पर्सन को देखा है। तो रिकू उससे पूछता है कि क्या तुमने मिनामी के घर पर देखा है? तो वो कहती है हाँ। रिकू सोचता है कि मुझे लगा था पहले कि ये मेरा भ्रम था, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है। तो असुका मिनामी और उसकी मॉम के साथ हॉस्पिटल जाती है, लेकिन रास्ते में उसकी ड्रेस गीली हो जाती है। तो मिनामी उसे एक रुमाल देता है। आगे असुका ये नोटिस करती है कि ये तो वही रुमाल है जो चियोमी के वीडियो के बैकग्राउंड में था। तो आगे हॉस्पिटल में मिनामी चियोमी से बात करता है कि तभी वहाँ पर असुका आती है और पूछती है आप किससे बातें कर रहे थे। तो मिनामी कहता है मैं खुद से बातें कर रहा था। तो असुका कहती है कि क्या आप चियोमी से बातें कर रहे थे। एक्चुअली असुका भी जान चुकी रहती है कि चियोमी छोटी हो गई है और वो मिनामी के साथ ही है। तो उसके बाद मिनामी चियोमी को असुका से मिलवाता है और असुका चियोमी को ऐसे देखकर सरप्राइज्ड होती है। तो चियोमी उस छोटी लड़की मियो से कहती है कि क्या तुम जानना चाहती हो कि तुम्हारी माँ तुम्हारे बारे में क्या फील करती है। वो कहती है कि मैं एक मैजिक करूंगी। तो उसके प्लान के हिसाब से मिनामी जाता है उसकी मॉम के पास और वो बताता है कि मियो की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। उसकी मॉम मियो के पास आती हैं। असुका उन्हें मियो की ड्राइंग बुक दिखाती है। उसकी मॉम इमोशनल होकर अपनी बेटी से सॉरी कहती हैं कि मैं तुम्हें कभी अपनी ट्रू फीलिंग्स शो कर ही नहीं पाई। वो कहती है मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। मियो अपनी आंखें खोलती है और इस तरीके से मियो को पता चलता है कि उसकी मॉम उससे बहुत प्यार करती हैं।
तो आगे सयूरी मिनामी के पास आती है और वो उससे कहती है कि मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस ड्रामा का लास्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।